गुद मानिंग डियर स्टुडेंट्स, हवार यू बेटा, I hope all you are fine, now we will start our exercise 3.8, डिवाइड, डिवाइड आप सबको करना आता है, कैसे करते हैं, ये स्टेटमेंट दी गई है, 43.128 by 12, देखो मैं एक सम करके दिखा देते हूं, आपको यहाँ पर हम क्या करेंगे, स्टेटमे कर देंगे, ठीक है, 12 बंजा 12, पहले टू डिजिट लेके चलेंगे, 23 जा पर जाएगा, 36, क्योंकि 12 फोर्ट जा, 43 से ज्यादा हो जाएगा, तो हमें क्या करना, इससे कम रखना है, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, हमारा 43 से, या तो 43 हो, या उससे कम हो, 12 बंजा, 12, 12 टू जा, 24, 12, 3 जा, 36, और 12 फोर्ट जा, 48, तो 48 कितना है, 43 से ज्यादा है, तो 36 पे चलेंगे, हम 3 जा पे, फिर हम क्या करेंगे, 36 को 43 में से सब्टेक्ट कर देंगे, हमारा 7 बचेगा, फिर हम नेक्स डिजिट नीचे लेके आएगे, और हम फिर ऐसे ही, इसको डिवाइड करेंगे, 5 जा पर लेके जाएगे, क्योंकि 6 जा जादा हो जाता है, फिर हम इसको यहाँ से सब्टेक्ट करेंगे, और नेक्स डिजिट लेके आएगे, हम एक एक डिजिट उतारेंगे, ठीक है, फिर नेक्स इस तरह से हम इसको डिवाइड कर देंगे, एक बात और बेटा, अगर यहाँ पर हमारा complete आ गया जैसे 48 आ गया और यहाँ पर एक statement और होती, 7, 8, 9, जो भी, तो मुसको उतारते, वो पहल से कम थी, divide नहीं होती, और उसके सामने होता 1, हमें 2 digit एक साथ लेनी हैं, तो हम क्या करेंगे, उपर 0 लगाके, फिर हम दूसरी digit नीचे लेके आएंगे without 0 हमें एक साथ 2 statement नहीं लेके आ सकते नीचे, हम एक ही लेके आ सकते हैं, अगर हमें एक साथ 2 statement लेके आनी हैं, तो हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पर 0 लगाकर, तब हम 2 statement एक साथ नीचे लेकर आएंगे, इस तरह से आपको बिटा यह sum करने हैं, सभी sum divide के हैं, very easy हैं, 25 तक की table है, इसके अंदर, ok, 36 की भी है, मैंने आपको बता रखा है, आपको 25 तक मैंने आपकी जो table है, वो लिखवा रखी हैं, learn करवा रखी हैं, लेकिन 36 की नहीं दी, तो आप क्या करोगे, multiply करके, पहले 36 की table लिखोगे, फिर आप उस sum को करोगी, ok, thank you, have a nice day बिटा, आप आपको ये exercise complete करनी है, notebook के अंदर, और बिल्कुल साफ साफ लिखना है, जैसे मैंने आपको बताया है, बिल्कुल वैसे ही लिखना है, ठीक है, very easy exercise है, और इसका सिर्फ आपको आज first sum ही complete करना है, ok, 15 sum है first sum के अंदर, तो यही complete करनी है, इसके second, third, fourth sum हम बाद में देखेंगे ok, बिटा, तो आपको एक ही sum करना इसका, thank you, have a nice day